हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं रीडिंग के रिलेटेड कि कौन सी मिस्टेक्स स्टूडेंट्स करते हैं जिनकी वजह से उनका स्कोर नहीं आता। एंड जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि ये जो रीडिंग का study plan है ये टेन डेज़ का study plan है एंड आज हमारी फोर्थ वीडियो है। अगर आपने बाकी की तीन वीडियोस अभी तक नहीं देखी प्लीज़ उनको भी चेक करना, बिकॉज़ ये रीडिंग प्लान आपकी रीडिंग स्किल्स को बहुत ज़्यादा इंप्रूव कर सकता है एंड दोबारा आपके 5.5 कभी नहीं आएंगे। एंड गाइज मेरा खुद का रीडिंग में स्कोर एट रहा है तो मैं आपको अच्छे से बताऊंगा कि आप कैसे प्रिपेयर कर सकते हो। एंड अगर आप इस चैनल के ऊपर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। सो, अभी हम मेन टॉपिक को स्टार्ट करते हैं कि कौन सी ऐसी मिस्टेक्स जो सभी स्टूडेंट्स करते हैं एंड उनका स्कोर नहीं आता। सबसे पहली मिस्टेक है कि अगर आप एक से ज़्यादा रीडिंग टेस्ट सॉल्व कर रहे हो तो आपको वो नहीं करना चाहिए, बिकॉज अगर आप ऐसा करते हो तो रीडिंग के टेस्ट आपके लिए कम पड़ जाएंगे, आपको कोई और बुक्स बाय करने की ज़रूरत पड़ेगी एंड आपको लगेगा कि अभी मेरे लिए कौन सी बुक सही है। सिर्फ आपने एक ही रीडिंग टेस्ट को सॉल्व करना है, उसी में आपने सभी चीज़ें फिगर आउट करनी है, उसी में मिस्टेक्स देखनी है। प्लीज़ आप एक से ज़्यादा रीडिंग टेस्ट मत सॉल्व करो, बिकॉज जब आप करते हो सेकंड में भी आपका स्कोर वैसे ही रहेगा एंड फिर थर्ड में अगर आपका स्कोर आ जाता है एक दो मार्क्स ही ज़्यादा आएंगे, उसका कोई फ़ायदा नहीं है। सो बेटर है कि वो रीडिंग टेस्ट को आप नेक्स्ट डे करो। Time management and reading speed. So आप रीडिंग टेस्ट सॉल्व कर रहे हो, आप अपनी मिस्टेक्स को चेक कर रहे हो, आप वीडियोस देख रहे हो यूट्यूब के ऊपर, बट आप time management and reading speed को नहीं इंप्रूव कर रहे। अगर आप ये नहीं डिसाइड करते कि कौन से क्वेश्चन कितने टाइम में आपको सॉल्व करने हैं या कौन से पैसेज को कितना टाइम देना है एंड आपकी रीडिंग स्पीड क्या होनी चाहिए, तो आपका रीडिंग में स्कोर नहीं आएगा। क्योंकि रीडिंग का टेस्ट सिर्फ क्वेश्चन सॉल्व करने का गेम नहीं है, वो रीडिंग स्पीड पे भी डिपेंड करता है। जितनी अच्छी आपकी रीडिंग स्पीड होगी उतना उतना अच्छा आपका स्कोर आएगा। बट ये मिस्टेक सभी स्टूडेंट्स करते हैं, वो हर चीज़ को समझने की कोशिश करते हैं, अलग अलग मेथड्स अप्लाई करते हैं क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए, बट वो time management and reading speed के ऊपर बिल्कुल भी ध्यान नहीं देते। जैसे आप रीडिंग की प्रैक्टिस करते हो डेली रीड करके, आपको ये भी प्रैक्टिस करनी चाहिए कि आप अपनी रीडिंग स्पीड को भी टाइम से इम्प्रूव करें। स्किमिंग एंड स्कैनिंग, सभी स्टूडेंट्स ने इसके बारे में सुना होगा जब आपने कोचिंग सेंटर ज्वाइन करा होगा, आपके टीचर ने आपको बताया होगा स्किमिंग एंड स्कैनिंग की आपको पूरा पैसेज पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, आपको सिर्फ कीवर्ड्स देखने हैं। बट इसको बहुत बच्चे इग्नोर कर देते हैं, सिर्फ इसका आपको मीनिंग पता होता है बट अप्लाई करनी नहीं आती। एंड इस इसमें क्या करते हैं स्टूडेंट्स, अगर सपोज करो कि ट्रू फॉल्स नॉट गिवन के क्वेश्चंस है, वो पूरी लाइन को ही सर्कल कर देते हैं, उसमें सर्कल से बना देते हैं कि ये कीवर्ड है, ये कीवर्ड है, इसमें ही अपना टाइम वेस्ट कर रहे हैं। आपको लाइक मेन कीवर्ड्स देखने होते हैं, जैसे कि कोई वैल्यू होगी, कोई ईयर हो गया था कि फटाफट आप उस लोकेशन पे पहुंच सको।
आधा टाइम तो आप लाइक पूरी पूरे उस सेंटेंस को ही हाईलाइट करने में वेस्ट कर देते हो, वो आपको बिल्कुल करने की ज़रूरत नहीं है। एंड जब भी कोई पैसेज आप सॉल्व करते हो ना, सपोज़ करो वो सेकंड है, तो उसका फर्स्ट पैराग्राफ ज़रूर रीड करो, उससे आपको आइडिया होगा कि इस पैसेज में किस चीज़ की बात हो रही है। एंड जो बाकी पैराग्राफ्स होते हैं ना, उसके आप फर्स्ट एक या दो लाइन्स रीड कर सकते हो अगर आपको लगता है कि आप मैनेज कर रहे हो, बिकॉज इससे आपको पता चलेगा कि कौन से पैराग्राफ में किस चीज़ की बात करी होगी। इसके रिलेटेड एक मैंने वीडियो बनाई थी लास्ट ईयर, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। उसको हम रीडिंग की लाइक एक बेस्ट टेक्निक कहेंगे एंड वो वीडियो आपको ज़रूर चेक करनी चाहिए। फोर्थ, जब भी आप घर पे रीडिंग का टेस्ट सॉल्व करते हो ना, सभी स्टूडेंट्स ये चीज़ करते होंगे। जब मैं प्रिपेयर करता था ना, मुझे भी बहुत एक्साइटमेंट होती थी कि जब मैं क्वेश्चन सॉल्व कर रहा होता था कि यार मैं चेक कर लूँ कि अभी तक जितने भी मैंने क्वेश्चन करे हैं वो सही है या नहीं। अगर आप ये कर रहे हो तो आप गलत कर रहे हो, बिकॉज इससे आपको नहीं पता चलेगा कि आप टाइम को मैनेज कर रहे हो या नहीं, आप अपनी रीडिंग स्पीड के ऊपर ध्यान दे रहे हो या नहीं। अगर आपने एक पैसेज को सॉल्व कर लिया, फिर आप उसी वक्त उसके आंसर देख रहे हो, फिर सेकंड पैसेज को सॉल्व कर लिया, अगर आप ऐसा कर रहे हो बहुत गलत कर रहे हो, बिकॉज जो बाकी क्वेश्चंस रिमेनिंग है ना, उसके ऊपर आपका ध्यान बिल्कुल नहीं जाएगा। आपने एक घंटा ही देना है पूरा एंड टाइम लिमिट के हिसाब से रीडिंग टेस्ट को सॉल्व करना है, फिर आपने आंसर चेक करने हैं। जब आप पहले करना स्टार्ट कर देते हो, फिर आपके माइंड में पता वही चीज़ें चलती रहती है कि यार अभी तक मैंने तो इतने क्वेश्चन गलत कर दिए, वो मैंने क्यों गलत कर दिए, पहले जो मैंने आंसर लगाया था वो सही था, एग्ज़ाम में क्या होगा। सो, जैसे आप एग्ज़ाम में आपको सिर्फ एक घंटा मिलता है ना, घर पे भी आपने वैसे ही प्रैक्टिस करनी है। सो, ये तीन चार मिस्टेक्स होती हैं, जब आप इनको रिपीट करते रहते हो, ये छोटी छोटी मिस्टेक्स बहुत बड़ी मिस्टेक्स बन जाती है एंड एज अ रिजल्ट आपको प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ती हैं। सो, अगर आप ये मिस्टेक्स कर रहे हो प्लीज़ मत करो, बिकॉज ये हमारे एक study plan का पार्ट है। बाकी वीडियोस बहुत जल्द आएंगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करना एंड चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। Thanks for watching this video, have a wonderful day.